नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सुमित अवस्थी और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा डिबेट शो Hum To Poochenge. वो शो जो आपके सवालों को, आपकी राय को, आपके सुझावों को जगह देता है, मंच देता है। रोज की तरह आज भी दो खास मुद्दे। पहला मुद्दा भारत पाकिस्तान बातचीत को लेकर। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज कल पाकिस्तान जा रही हैं। बैंकॉक में भारत पाकिस्तान के एनएसए के बीच मुलाकात हुई। क्या पेरिस में मोदी और nawaz sharif की मुलाकात के बाद दोनों देशों के संबंधों के अच्छे दिन आ रहे हैं? लेकिन विपक्ष और BJP के अपने सरकार की संबंध सुधारने की कोशिशों पर सवाल खड़े कर रहे हैं। इन्हीं सवालों पर अगले आधे घंटे करेंगे बड़ी बहस। कुछ बड़े मेहमान हमारे साथ होंगे। और वहीं रात साढ़े आठ बजे में आज की दूसरी बड़ी खबर, कांग्रेस के परिवार नंबर वन यानी गांधी परिवार पर हाईकोर्ट के एक फैसले की वजह से परेशानियां खड़ी दिखाई दे रही हैं। जहां नेशनल हेराल्ड केस में सोनिया राहुल को बड़ा झटका लगा है। हो सकता है कि कल उनको कोर्ट में पेश होना पड़े, दिल्ली के पटियाला हाउस कोर्ट में। क्या होगी कांग्रेस की रणनीति? क्या ये BJP की वेंडेटा पॉलिटिक्स है? इस पर भी करेंगे बड़ी बात कुछ बड़े खास लोगों के साथ। आगे बढ़े उसके पहले डिबेट नंबर वन, आज दिन भर भारत पाकिस्तान के बीच बातचीत को लेकर क्या वाकई में कोई बहुत बड़ा घटनाक्रम हुआ है? क्या भारत पाकिस्तान के बीच ऐसा कुछ घटा है बीते कुछ हफ्तों में या महीनों में कि भारत पाकिस्तान आज टेबल पर एक साथ बातचीत करते हुए नजर आना चाहते हैं, या फिर ये कोई दबाव है? क्या है इसके पीछे? पहले रिपोर्ट।
Hum To Poochenge में अगले आधे घंटे डिबेट नंबर एक, भारत पाक रिश्ते क्या अच्छे दिन आएंगे?
Sir, this is disrespect to Parliament that Parliament is not informed of as to what developments are taking place.
विदेश मंत्री महोदया 10 तारीख को इसी सदन में आएंगी और जिन विषयों को आपने रखा है उन सारे मुद्दों पर वो जानकारी देंगी।
jammu-kashmir में भी आतंकवाद है, इस विषय को आदमी कैसे छोड़ सकता है?
रविवार को भारत पाकिस्तान के एनएसए के बीच चार घंटे तक बैंकॉक में बातचीत हुई। अब मंगलवार को विदेश मंत्री सुषमा भी पाकिस्तान जा रही हैं। पीएम मोदी और पाकिस्तान के पीएम nawaz sharif के बीच पेरिस में हुई इस छोटी सी मुलाकात के बाद अचानक दोनों देशों के बीच ठप पड़ी बातचीत में तेजी आ गई। लेकिन सिर्फ विपक्ष ही नहीं, सरकार के अपने भी उठा रहे हैं इसके विरोध में आवाज।
जो बैंकॉक में बातचीत हुई है, उस बातचीत में न केवल आतंकवाद के ऊपर चर्चा हुई है, बल्कि जम्मू और कश्मीर के ऊपर चर्चा हुई है। तो एक तरह से पाकिस्तान जिस बात पर अड़ा हुआ था, उस पर वो अड़ा रहा और हम पीछे हटे।
आप किस मुद्दे पे चर्चा कर रहे हो? अगर आप टेररिज्म पे बात कर रहे हो, पाक स्पॉन्सर, तो देश को कॉन्फिडेंस में लेना चाहिए कि क्या बातचीत हो रही है।
भारत में शंका और विरोध के इस माहौल के बीच पाकिस्तान विदेश मंत्री सुषमा स्वराज के स्वागत के लिए उत्सुक दिखाई दे रहा है।
कम से कम जो अच्छी इब्तिदा है कि जो डेडलॉक था नेगोशिएशन में वो किसी हद तक दूर हुआ और उम्मीद करनी चाहिए कि जैसे कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा गया कि ये मामला आगे बढ़ता रहे।
पाकिस्तान में सुषमा को अफगानिस्तान पर हो रहे एक बहुपक्षीय सम्मेलन में हिस्सा लेना है। उम्मीद है कि वो पाक पीएम nawaz sharif और उनके सलाहकार सरताज अजीज से भी बातचीत करेंगी। रिश्ते सुधरने की इन उम्मीदों के बीच हम तो पूछेंगे, Kya Pakistan Se Batcheet Shuru Karke मोदी सरकार ने सही किया है?
तो एक बार फिर हमारा सवाल ध्यान से सुनिए, क्योंकि आपके एसएमएस का हमको इंतजार है कि Kya Pakistan Se Batcheet Shuru Karke मोदी सरकार ने सही कदम उठाया है? हाँ के लिए आईबीएन7 स्पेस देकर वाई लिखिए, नहीं के लिए आईबीएन7 स्पेस देकर एन लिखिए और 51818 पर अपनी राय एसएमएस करें। हैशटैग HTP और हैशटैग इंडो पाक टॉक्स के जरिए भी ट्वीट कर कर और आईबीएन खबर के फेसबुक पेज पर जाकर भी आप अपनी राय हम तक पहुंचा सकते हैं। बड़े मेहमान जो इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं, कांग्रेस पार्टी की तरफ से वरिष्ठ नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री डिप्लोमेट रह चुके मणिशंकर अय्यर जी हमारे साथ हैं। भारतीय जनता पार्टी के स्पोक्स पर्सन डॉक्टर संबित पात्रा मेरे साथ यहाँ स्टूडियो में हैं। विदेश नीति के जानकार, विदेश विदेश सचिव रह चुके, विदेश मंत्रालय में सचिव रह चुके विवेक काटजू जी मेरे साथ हैं। उदय भास्कर साहब हैं रक्षा मामलों के जानकार और पाकिस्तान की पीपुल्स पार्टी के वरिष्ठ नेता नावेद चौधरी साहब पाकिस्तान से इस वक्त हमारे साथ हैं। 45 सेकंड्स के ओपनिंग रिमार्क्स का वक्त और उसके बाद फिर मैं डिबेट को ओपन करूंगा। सबसे पहले नावेद चौधरी साहब, क्योंकि आप पाकिस्तान से हमारे साथ हैं, मैं आपसे पूछना चाहूंगा, क्या ये बातचीत शुरू कर कर ठीक ट्रैक पर जा रही है इंडो पाकिस्तान दोस्ती की बातें?
मैं समझता हूं कि ये बहुत अच्छा एक मुस्बत कदम है कि दोनों हुक्मरान इस बात पे सोच रहे हैं कि हम आगे बढ़ें, क्योंकि हमारे और आपके मुल्क के पास, दोनों के पास और कोई चॉइस नहीं है इसके अलावा कि हम आगे बढ़ें और एक दूसरे से कॉम्पोजिट डायलॉग करें और डायलॉग करके जो मसाइल हैं उनको दूर करें और पूरी दोनों कौमों को के जो लोग हैं उनको हम वो फैसिलिटीज़ दें जो फैसिलिटीज़ की ज़रूरत है उन्हें, ना कि हम आपस में तकरार करें, जंगें करें और इस चीज़ से हालात करें। तो मैं समझता हूँ ये बहुत पॉजिटिव स्टेप्स लिए गए हैं दोनों हुकूमतों की तरफ से, आपके मोदी साहब का भी और प्राइम मिनिस्टर nawaz sharif साहब का भी, और ख़ासकर मीटिंग चार घंटे की, इसके अंदर जो गुफ्तगू हुई है वो एक पॉजिटिव स्टेप है।
जी। जी। ठीक है चौधरी साहब, 45 सेकंड्स हो गए, मैं लौटूंगा आपके पास।
और इससे।
उदय भास्कर जी, मैं आपसे पूछना चाहूंगा, आ, क्या जरूरी है कंपोजिट डायलॉग इस एटमॉस्फेयर में जो कुछ भारत पाकिस्तान के बीच आज की तारीख में स्थितियां हैं? उदय भास्कर साहब।
मेरा व्यक्तिगत राय यह है साहब कि भारत और पाकिस्तान के बीच में औपचारिक रूप से संबंध भी होने चाहिए और एक ऐसा फ्रेमवर्क भी होना चाहिए जिसमें बातचीत हो, चाहे सहमति बने या ना बने। जहाँ तक बैंकॉक का जो पहल है, जिसके आधारित अभी संकेत यही है कि भारत और पाकिस्तान अपने डायलॉग प्रोसेस को वापस पटरी पे ला रहे हैं, इसको मैं एक उचित कदम मानता हूं, क्योंकि हम जानते हैं कि किन किन कारणों की वजह से ये जो बातचीत एक प्रकार से रद्द हो गया था।
जी। जी।
तो हाल में जो प्रधान।
उदय जी, मैं लौटूंगा आपके पास, 45 सेकंड का टाइम फ्रेम है। मणिशंकर अय्यर साहब, मैं आपसे पूछना चाहूंगा, कांग्रेस पार्टी के तरफ से भी मैं जानना चाहूंगा, ये जो स्टेप है जिसको welcome किया जा रहा है, चाहे उदय भास्कर हो चाहे नावेद चौधरी साहब हो इस पैनल पे, आपको लगता है कि ये welcome करने वाला कदम है दोनों प्राइम मिनिस्टर्स का बातचीत को आगे बढ़ाने का फैसला?
निजी तौर पर से पिछले 20 साल से मैं कहते आ रहा हूं कि निरंतर वार्तालाप होना चाहिए ताकि अंत में जाकर हम अपने सारे मसलों का कुछ न कुछ हल निकालें। लेकिन मैं बहुत ही कंफ्यूज्ड हूं कि सरकार के क्या इरादे हैं, क्योंकि कल परसों तक तो हमें बता रहे थे टाइगर मेमन के बारे में, कि दाऊद इब्राहिम के बारे में, हाफिज सईद के बारे में, लखवी के बारे में, क्रॉस बॉर्डर वायोलेशन के बारे में, टेररिज्म के बारे में, कि हम इन लोगों से कैसे इस माहौल में बात कर सकते हैं। और अचानक लग रहा है कि वो बात करने को तैयार हैं। यदि वाकई बातचीत शुरू हो और कि जो
जी। मणि जी, मणि जी 45 सेकंड्स हुए, मैं आऊंगा आपके पास आगे, एक एक बार सबसे बात कर लूं फिर मैं आपका, आपकी बात पूरी करता हूं। विवेक काटजू साहब, आपका रिस्पॉन्स भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि आप फॉरेन पॉलिसी को बहुत अच्छे से जानते हैं। क्या सरकार में कंफ्यूजन है या ये बहुत सोची समझी स्ट्रेटेजी के साथ एक कदम आगे दो कदम पीछे, दो कदम आगे एक कदम पीछे, उस स्टाइल में दिखाई देना चाहते हैं?
देखिए, मेरा मानना है कि ये सवाल ये नहीं है कि बातचीत हो या ना हो, सवाल ये है कि किस प्रकार से बातचीत हो, उसका, उसकी इब्तिदा कैसे हो। मेरा मानना है कि ऊफा सम-, करा, ऊफा में जो फैसले किए गए थे उस, उससे पाकिस्तान हटना चाहता था और मोदी जी की सरकार ने, मोदी जी ने ये कंसेशन दे दिया पाकिस्तान को कि वो उससे हट सकता है। इसका परिणाम बुरा ही होगा, क्योंकि वो शक्तियां जो समझती हैं कि भारत को हमें पाकिस्तान में जो उनके जनरल हैं जो समझते हैं कि भारत को पुश किया जा सकता है, अगर कड़ा कड़ा रुख अपनाया जाए तो भारत के जो जितने भी भारत की इस्टेब्लिशमेंट उस पर हल्की पड़ती है, उनको प्रोत्साहन मिलेगा।
जी जी ठीक, मैं आता हूं काटजू जी आपके पास भी आऊंगा।
दो अगर ये
संबित पात्रा, ये कंफ्यूजन क्यों है? क्यों ऐसा लग रहा है कि भारत सरकार पाकिस्तान को लेकर, जो बात मणिशंकर अय्यर जी भी बोल रहे थे, विवेक काटजू ने भी इशारा किया कि कोई कॉन्क्रीट पॉलिसी नजर नहीं आती है?
देखिए, किसी प्रकार का कंफ्यूजन नहीं है। ऊफा से उफ तक और उफ से जी तक का सफर है। कैसे ऊफा जब हुआ तो पहला पॉइंट, जो पांच पॉइंट रखे गए उसमें पहला पॉइंट था कि आतंकवाद के विषय पे बातचीत होगी। दूसरा पॉइंट डीजी बीएसएफ लेवल की बातचीत होगी, जो कि हुआ भी। मगर उफ तक कैसे कि जो एनएसए लेवल की बातचीत होनी थी वो खटाई पे पाकिस्तान के कारण से पड़ी। भारत की सरकार ने कहा आप हम बात करने को तैयार हैं, पाकिस्तान उसमें कंडीशनैलिटी लगा रहा था कि दो कंडीशन है, हम हुर्रियत से भी मिलेंगे और कश्मीर भी डिस्कस करेंगे। और जी तक इसलिए पहुंचे हैं हम क्योंकि आखिरकार ये जो कंडीशनैलिटीज थी, हमने दो हफ्ते पहले देखा कि खुद nawaz sharif जी ने जब डेविड कैमरून से अपना बातचीत किया, उन्होंने कहा कि अब हम किसी शर्त रखना नहीं चाहते हैं, बिना शर्त के बातचीत करना चाहते हैं।
जी
तो मुझे लगता है ये एक बहुत पॉजिटिव डेवलपमेंट है, जहां वो शर्त रख रहे थे, अब बिना शर्त के आतंकवाद पे बातचीत हुई है, इससे अच्छा डेवलपमेंट तो हो नहीं सकता है। जहां तक मणिशंकर अय्यर जी का सवाल है, मैं तो उनसे यही पूछूंगा, क्या अब भी जाके वो पाकिस्तान से कहेंगे कि आप हिंदुस्तान की सरकार को हटा दो, मोदी को हटाओ और हमको लाओ? क्या वो अब भी ऐसा कहेंगे?
डिबेट इज ओपन नाउ, सबकी बारी हो चुकी है, अब कोई भी बीच में इंटरवीन भी कर सकता है। लेकिन संबित पात्रा, क्या कश्मीर हमने जो उफा में छोड़ दिया था, उस जॉइंट स्टेटमेंट में नहीं था, वो इस बार बैंकॉक में शामिल किया गया, क्यों? क्या हम कश्मीर के साथ बातचीत करने को तैयार हो गए पाकिस्तान पर?
नहीं, देखिए, जहां तक कश्मीर का विषय है, आतंकवाद पे चर्चा हुई है, पीस पे चर्चा हुआ है, कश्मीर और एलओसी, ये चार बिंदु रखे गए जॉइंट स्टेटमेंट पे। तो स्वाभाविक रूप से जो टेररिज्म है वो कश्मीर के अंदर भी तो है, इन्फिल्ट्रेशन एंड टेररिज्म ये कश्मीर में भी हो रहा है। तो स्वाभाविक रूप से अगर आतंकवाद के विषय में हम बात करें और हम jammu-kashmir को छोड़ दें,
तो तो उफा में आप लोग विक्ट्री क्यों मान रहे थे कि हमने पाकिस्तान को बनवा लिया, कि कश्मीर को छुड़वा दिया हमने?
नहीं तो ऊफा, ऊफा से बाहर नहीं, नहीं, ऊफा के बाहर तो हम गए ही नहीं है। हम कोई कश्मीर के प्रोविंशियल टेरिटरी के विषय में बात थोड़ी कर रहे हैं।
नहीं नहीं सुमित
ठीक जी,
कश्मीर में किस प्रकार से आतंकवाद और इन्फिल्ट्रेशन को रोका जाए, वो
सुमित सुमित
विवेक जी
आतंकवाद का एक आयाम है।
सुमित, ये गलत है।
जी।
अगर हम कहते हैं jammu-kashmir पे बातचीत हुई तो उसके मतलब है कि राजनैतिक पहलुओं पर बातचीत हुई, आतंकवाद पे नहीं। ये एक हमेशा से डिप्लोमेटिक लैंग्वेज यूज करी गई है भारत और पाकिस्तान के बीच में, उससे नहीं आप नकार सकते। दूसरा पॉइंट कि जॉइंट स्टेटमेंट में चार बिंदु मेंशन हुए हैं, उसके अलावा यह भी मेंशन हुआ है कि और विषयों पर भी बातचीत हुई है, उसका कोई अभी तक विवरण नहीं आया।
बिल्कुल
शायद संबित जी जानते हो तो बताएं।
नहीं देखिए, मैं तो वेट करूंगा, मैं प्रियम तो कर नहीं सकता। और स्वाभाविक रूप से जब खुद आप सुन रहे थे कि राज्यसभा में कहा गया है 10 तारीख को जब सुषमा जी पाकिस्तान से वापस आएंगी, अफगानिस्तान वाला डिस्कस करके भी, तब वो पूरा विवरण दोनों सदनों में रखा जाएगा। तो हम अभी क्यों प्रियम्प्ट करें, हम इंतजार करें।
मणिशंकर अय्यर जी, आप सेटिस्फाइड हैं संबित पात्रा के तर्कों से?
नहीं, क्योंकि मैं ये जान, मैं कहने वाला था और आपने मुझे रोका, तो उसका मैं जिक्र करूं अभी।
जी जी।
सबसे बड़ा अड़चन जो लगाया गया है वो ये है कि मोदी सरकार ने कह दिया था पिछले अगस्त में, अगस्त सन 2014 में, कि पाकिस्तान वफद और हुर्रियत से कोई बातचीत नहीं होनी चाहिए, जहां की पिछले 17 साल से ये बातचीत चलती आई है। और फिर अगस्त सन 2015 में दोबारा ये विषय उठाया गया था। और मुझे लगता है कि जो बैंकॉक से निकला है खबरें में, वो कहता है कि पाकिस्तान कि क्योंकि ये वार्तालाप बैंकॉक में हुई तो इस विषय को एक तरफ रख पाए। अब मैं ये जानना चाहता हूं कि कल जबकि सुषमा जी जाती हैं इस्लामाबाद, इस पर चर्चा होगा क्या? क्या nawaz sharif हट जाएंगे, कहेंगे कि हम कतई हुर्रियत से बात नहीं करेंगे, या मोदी जी कहेंगे कि चलिए आप बात कर सकते हैं?
हम्म जी।
जब तक कि ये अड़चन नहीं निकाला जाता तब तक आ, मामला आगे बढ़ना बहुत मुश्किल है।
संबित क्लैरिफाई करिए, हुर्रियत पे क्या स्टैंड है?
लेकिन यदि ये अड़चन बढ़ हटाया जाता है, और मैं मैं चाहता हूं कि वो हटाया जाए, तो तब जाकर
देखिए, जहां तक
राइट,
और बातचीत शुरू हो जाए एक स्ट्रक्चर्ड मैनर में, और पता हो कि क्या हो, कैसे बात करेंगे और किस हद तक कॉम्पोजिट डायलॉग में वापस जाएंगे,
राइट। संबित, संबित क्लैरिफाई दिस, हुर्रियत
वो बोलने
उसके बाद मैं कुछ जवाब आपको दे सकता हूं।
के साथ बातचीत होगी?
नहीं, देखिए, जहां तक हुर्रियत और अलगाववादियों के साथ बातचीत का सवाल है, इस सरकार ने बड़े कंसिस्टेंटली डे वन से अपने स्टैंड को रखा है।
लेकिन यदि बातचीत शुरू हो जाए तो मैं इसके पक्ष में हूं।
उसमें किसी प्रकार का इफ बट और अगर मगर है ही नहीं। आप यहां आइए, हमसे बात करिए, मगर किसी थर्ड पार्टी का इन्वॉल्वमेंट नहीं होगा। ये एक बार दो बार नहीं, सौ बार कहा गया है सरकार की तरफ से।
कल के जॉइंट स्टेटमेंट में ये क्लैरिफाई नहीं है।
और कोई नहीं, देखिए जॉइंट स्टेटमेंट में, देखिए कंडीशंस जॉइंट स्टेटमेंट
जब आप कश्मीर
और
में क्यों आए?
कहते हैं तो हुर्रियत
पाकिस्तान ने नहीं
नहीं सुनिए
अपने आप को कश्मीर का
स्वीकार किया है,
सुनिए, मैं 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 एक बार बता, ये जॉइंट जब शिमला
एक इंपॉर्टेंट प्लेयर कहता है हुर्रियत।
सुमित, मैं क्लैरिफाई कर दूं ये।
एग्रीमेंट, एक सेकंड सर, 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 जब शिमला एग्रीमेंट और लाहौर डिक्लेरेशन में ही थर्ड पार्टी का इन्वॉल्वमेंट नहीं मेंशन है, तो आप हुर्रियत से क्यों बात करेंगे?
पाकिस्तान ने तो ये बात नहीं स्वीकार की है।
इट इज बट ऑब्वियस. और सरकार ने हर पॉइंट पे रखा है कि आप हुर्रियत से बात नहीं कर सकते हैं।
जी विवेक जी।
देखिए सुमित, दरअसल बात यह है कि जो फैसला हुर्रियत पे लिया गया मोदी सरकार,
अरे भाई, मैं मुझे बस इजाजत दीजिए, वाजपेयी जी के जमाने में यही सबसे बड़े शुरू हुआ था ये सब।
सर एक मिनट दे रहा हूं।
मैं मैं जरा बोल लूं इस पे साहब, अगर आप इजाजत दें सर, आप बहुत सीनियर हैं।
जी
अब मुझे मान, मेरा मानना है कि पहली सरकारों, वाजपेयी जी की सरकार की भी जो नीति थी हुर्रियत के निस्बत की पाकिस्तानी आके बात कर सकते हैं, वो गलत थी, क्योंकि कोई भी देश अप, दूसरे अपने देश के अलगाववादियों से दूसरे देश को इजाजत नहीं देता है, हम ही दे रहे थे और ये गलत था और मोदी जी की नीति सही थी।
नहीं देता।
लेकिन मेरा ये भी मानना है कि बैंकॉक में जो बातचीत हुई वो हुर्रियत की कंडीशन को बाईपास करने के लिए हुई और ये एक वीकनेस दिखाई मोदी जी, मोदी सरकार ने। और ये मणिशंकर अय्यर सही कह रहे हैं कि अब क्या होगा, क्या हमेशा बातचीत बाहर होगी, बातचीत यहां होगी तो हुर्रियत पे ये अडिग रहेंगे मोदी या, या नहीं रहेंगे?
इंपॉर्टेंट पॉइंट उठाया आपने। संबित में जवाब, संबित में जवाब लेंगा।
नहीं, मैं तो कहा, मैंने कहा कि अडिग, मैंने तो स्वाभाविक कहा कि डे वन से हम अडिग थे और अडिग रहेंगे।
उदय भास्कर जी, उद,
तो यहां बात होगी या नहीं होगी?
वो तो I वो not preempt but surely यहां बात होगी, क्यों नहीं होगी?
उद, उदय भास्कर जी, उदय भास्कर जी, क्या आपको लगता है कि सरकार अपनी वीकनेस दिखा रही है? बैंकॉक में जाके बात करना, हुर्रियत से बचने के लिए आप किसी तीसरे मुल्क में चले जाएं?
नहीं साहब, मैं इसको वीकनेस के तरह इसकी व्याख्या नहीं करूंगा। किसी भी प्रधानमंत्री, और आप अटल जी के समय से लेके मनमोहन सिंह साहब का यूपीए वन, यूपीए टू और अभी जो मोदी साहब आए हैं, हर एक प्रधानमंत्री और फॉरेन मिनिस्ट्री ने जहाँ तक पाकिस्तान के साथ जो संबंध है, कई घटनाओं के बाद उन्होंने समीक्षा किया है और समीक्षा करने के बाद उन्होंने बातचीत को आगे बढ़ाने के लिए तरह-तरह के उन्होंने पोजीशंस लिया है। पर जहाँ तक ये इस वक्त जो बैंकॉक में बात हुई है, ये मुझे लगता है एक विश्लेषक के दृष्टिकोण से कि दोनों देशों ने शायद इसको उचित समझा होगा कि वो किसी और मुल्क में बैंकॉक का उन्होंने लोकेशन चुना है।
ठीक,
पहला जो एनएसए और फॉरेन सेक्रेटरी लेवल के बीच में आप कह सकते हैं कि ये एक आलाप है कि वो अपना जो भी पोजीशंस है वो क्लैरिफाई करें। और ये मैं कहूँगा कि एक प्रोसीजरल पहल है। जहाँ तक मोटी बात है भारत के जो चिंताएं हैं और जहाँ तक दहशतगर्दी की बात है, जो जनवरी 2004 का जो हमारे पास फ्रेमवर्क है, इसमें अभी तक मुझे नहीं लगता है कि तुरंत कोई ऐसा प्रोग्रेस होने वाला है।
राइट,
परंतु यह बातचीत को वापस पटरी पे लाना अपने आप मैं कहूँगा कि भारत और पाकिस्तान के लिए एक उचित कदम है।
ठीक।
तो, तो क्रिकेट भी अब ती, तीसरे देश में खेला जाएगा और बातचीत भी अब तीसरे देश में होगी।
चौधरी साहब, वो तो लग ही रहा हालात जो है सुषमा जी जिस तरीके से जा रही हैं, हो सकता है क्रिकेट की खबर भी आ जाए दो दिन में वहां से, पाकिस्तान से। नवीद चौधरी साहब, मैं आपसे पूछना चाहूंगा, क्या पाकिस्तान को यह एक्सेप्ट होगा कि हुर्रियत के बगैर भारत पाकिस्तान बातचीत करे कश्मीर पर?
देखें, आप खुद ही एक जायजा लें पूरी चीज का कि जो भी हो इसके अंदर आपको एक शेड्यूल बनाना पड़ेगा, डिस्कस करना पड़ेगा।
ये जो कंफ्यूजन होता है कि हुर्रियत को डालें कि ना डालें, उसको करें कि ना करें, आप कैसे उनको साइड पे रख सकते हैं जो कि वहाँ मसाइल का हल वहाँ फंसा हुआ है? आप उस पर निकाल के कैसे फैसले करेंगे? मैं समझता हूँ हमारे, हम दोनों मुल्कों के पास कोई चॉइस नहीं है कि हम बातों को आगे बढ़ाएं और रिजिडिटी ले आए। हमें फ्लेक्सिबिलिटी शो करनी पड़ेगी दोनों को, और फ्लेक्सिबिलिटी शो करेंगे तो आगे बढ़ेंगे। अगर आप टेररिज्म पे खाली बात करेंगे तो हम कहेंगे कश्मीर पे बात नहीं की, तो ये तो फिर वही वहीं के वहीं हम खड़े रहेंगे। हमें आगे बढ़ना है, हमें एक शेड्यूल तय करना है और चीज़ों को को किसी न किसी तरीके से आगे बढ़ाने की कोशिश करनी है, ताकि हमारे पास चॉइस नहीं है दोनों ममालिक के पास कि हम इसके अलावा कोई और रास्ता सोचें कि हम बैठ के डायलॉग ना करें। अगर डायलॉग का रास्ता रोकना है तो हमें फिर हार्ड लाइन लेनी पड़ेगी।
काटजू जी, अगर कोई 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 चॉइस नहीं है, क्योंकि हम नेबर से हमको बातचीत करनी करनी है, चाहे पाकिस्तान से कुछ भी होता रहे।
देखिए देखिए मेरा मेरा भी मानना है कि नेबर्स से बातचीत होनी चाहिए, लेकिन मेरे साथ सामने मुश्किल यह है कि पाकिस्तान ने ये मंजूर किया था ऊफा में कि सबसे पहले उनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर भारत आएंगे और टेररिज्म पे बात होगी।
आतंक।
उससे पाकिस्तान हट गया। अगस्त में हमने कहा कि नहीं, पाकिस्तान को इस पर कायम रखना है। दिसंबर में हमने उसमें लोच दिखाई। और मेरा, मेरी सामने मुश्किल यह है कि जब भी हमने लोच दिखाई है पाकिस्तान से, उनके जनरल्स जो हैं वो उससे इनकरेज हुए हैं। वो ये नहीं समझते हैं कि भारत फ्लेक्सिबिलिटी दिखा रहा है, एक जहीनत, एक जहीन मुल्क या जहीन लीडरशिप आगे बढ़ रही है, वो उसको वीकनेस समझते हैं।
संबित,
और सत्तर साल का इतिहास यही
संबित,
मैं नहीं समझता कि हम वीकनेस
साक्षी है।
मैं इसका उत्तर देना चाहूंगा।
समझते हैं, ये गलत गलत तासुर है,
संबित।
देखिए, मैं मैं इसमें देखिए nawaz sharif एक से
ये गलत तासुर है, कोई वीकनेस नहीं है, ना आपके यहाँ को वीकनेस है ना हमारे यहाँ को वीकनेस है। मेन कोर इश्यूज है, इसके लिए हम लोगों को आगे बढ़ना चाहिए।
मैं इसका उत्तर दे देता हूं।
हम अगर वीकनेस लेके और इस तरह की पर्सनल चीज़ों पे आ जाएंगे तो फिर चीज़ें कॉम्पोजिट डायलॉग आगे नहीं बढ़ते उससे।
कॉम्पोजिट डायलॉग की तो बात ही नहीं हो रही है अभी।
<laughs>
नहीं,
आप कॉम्पोजिट डायलॉग की बात कहां से कर रहे हैं? अभी तो बात ही नहीं शुरू हुई है उस पर।
संबित पात्रा का जवाब।
देखें, जब आपने बेसिक चीजें तय कर ली तो नेचुरली अगला स्टेप तो वही होगा अगला स्टेप क्या होना हो।
नवेद साहब, नवेद साहब आपकी इजाजत हो तो संबित पात्रा
देखिए, पहला फर्स्ट स्टेप हो जाए, फिर अगला स्टेप तय करिएगा। जब अगला स्टेप होगा तब हम फिर से डिबेट करेंगे। मगर नंबर वन, जहां तक काटजू साहब का कहना, देखिए उनका बहुत बड़ा एक्सपीरियंस है। उनका कहना कि जनरल्स वहाँ एनकरेज हो जाते हैं एक लचक के कारण, एक लोच के कारण, मेरा यहाँ मानना है लोच किसने दिखाया। अब देखिए, अगर nawaz sharif जो कि राष्ट्राध्यक्ष हैं प्राइम मिनिस्टर के, वो दो हफ्ते पहले कहते हैं कि हम बिना किसी शर्त के बात करने को तैयार हैं, and this was on record, David Cameron के साथ आप उनकी जो वार्तालाप रही उसमें उन्होंने कहा, तो मुझे लगता है ये बहुत बड़ा एक्सेप्टेंस है।
जी ब्रिटेन में कहा था, तो वो बेसिस बना, वो बेसिस बना है आइस ब्रेक का।
देखिए देखिए मैं, मैं प्रीएम्प्ट नहीं करूंगा, मगर चूंकि हम लोग प्रीएम्प्ट करके ही डिस्कशन कर रहे हैं तो मैं कहूंगा जिस दिन वो बयान आया था, आपको याद है पूरे मीडिया में हड़कंप मची थी और आप लोग हमसे सवाल पूछ रहे थे कि क्या अब बातचीत होगी। उसके बाद जब बातचीत हुई है बैंकॉक में, स्वाभाविक रूप से अगर वो बेसिस बना है तो लोच किसके तरफ से आया है?
लेकिन लेकिन संबित, जो बात मणिशंकर मणिशंकर अय्यर जी ने जो सवाल उठाए, मणि जी की बात को मैं फिर से पूछूँगा आपसे, क्या आतंकवाद पर पाकिस्तान ने अपना रुख बदल लिया है?
लोच हमारी तरफ से आया है भाई, हमारी तरफ से आया है।
क्या हाफिज सईद अब हिंदुस्तान को मिल जाएगा? क्या दाऊद पर वो कोऑपरेट करने को तैयार हो गया है? क्या टाइगर मेमन भारत को बता देगा कहाँ रहता है? ये सब चीजें तो हुई नहीं है, फिर आप बातचीत कर रहे हैं
नहीं देखिए सुमित जी, मैं आपसे एक इल्तिजा करूँगा कि आप ये सवाल अपने बिहाफ पे पूछ लीजिए या किसी से पूछवा दे, मणिशंकर अय्यर जी के बिहाफ पे मत पूछवाइए, क्योंकि मणिशंकर अय्यर जी तो पाकिस्तान में बोल रहे थे हम दोनों के रिश्ते तब तक नहीं सुधरेंगे जब तक ये मोदी जी हैं, इनको हटाओ।
क्यों?
तो ये कैसे ये सवाल मुझसे पूछेंगे? ये तो उल्टा बोल रहे थे कि पाकिस्तान बढ़िया है और India, तो ये जो दाऊद इब्राहिम वाली बात मणिशंकर जी कहां पूछ रहे हैं, ये आप अपने नजरिए से पूछ लीजिए, वाजिब सवाल है, ये कोई गड़बड़ सवाल नहीं है। तो उल्टा सवाल मैं मणिशंकर जी से करूंगा कि मणिशंकर जी, आपके समय में बातचीत जो चर्चा में आती है कि दाऊद इब्राहिम सरेंडर करने को तैयार था, आप सरेंडर लेने को तैयार नहीं थे। हमारे समय में इंटेलिजेंस के दो दो रिपोर्ट हैं, एक तो हाल फिलहाल में कि दाऊद इब्राहिम का जो सिक्योरिटी है वो बढ़ा दिया गया, और एक पीछे का जब मोदी जी ने स्वेरिंग इन सेरेमनी में स्वोर्न इन किया एज अ प्राइम मिनिस्टर, तो दाऊद इब्राहिम ने अपना बेस शिफ्ट किया था, वो आ, करा जहां रहता है वहां से हटके बॉर्डर चला गया था। तो स्वाभाविक रूप से डर तो दाऊद के मन में है ना, और डर इसलिए है क्योंकि there is a perceptible change.
मणि जी, अय्यर साहब जवाब देना चाहेंगे? संबित पात्रा आपके ऊपर, पार्टी के ऊपर इंटेंशन पर सवाल खड़े कर रहे हैं।
नहीं, मैं तो यहां आया हूं, माफ कीजिए, मैं यहां आया हूं एंकर के सवालों का जवाब देने के लिए। आपने मुझसे सवाल किया था ये शर्तों के बारे में। मेरा ये कहना है कि शर्त तो हम अपनी तरफ से लगा रहे हैं कि यदि उन्होंने हुर्रियत से बात की तो हम उनसे बात नहीं करेंगे। अब मुझे बताइए, nawaz sharif ने स्वीकार कर लिया है क्या कि वो हुर्रियत से नहीं बात करेंगे, या हमने ये स्वीकार कर लिया है क्या कि हुर्रियत से वो बात कर सकते हैं? जब तक कि ये स्पष्टीकरण न हमारे सामने आए तो तब हम आगे नहीं बढ़ सकते हैं।
मैं स्पष्ट कर देता हूं।
और मैं उम्मीद रख रहा हूं कि जबकि सुषमा जी इस्लामाबाद जाती हैं कल, इस मुद्दे पर, इस ठोस मुद्दे पर, इस <coughs> बुनियादी मुद्दे पर कुछ न कुछ हल निकाल कर वापस आएंगी, क्योंकि नहीं आई एक हल के साथ तो तब वही अड़चन रास्ते में
जी, आपकी बात का जवाब ले रहा हूं। संबित पात्रा आपकी बात पर रिस्पॉन्ड करना चाहते हैं।
देखिए, मणिशंकर अय्यर जी का बेसिक क्वेश्चन है कि क्या वो शर्त की हुर्रियत से उनकी मीटिंग होगी वो बरकरार है या टूट गया है।
रहेगा।
मुझे लगता है वो black and white open and shut case है। अगर मैं यही तो बता रहा था, nawaz sharif का कहना है कि कोई भी शर्त जरूरी नहीं है, बेशर्त बात करने को तैयार है, तो उनका नंबर वन शर्त ही हुर्रियत से बातचीत करने का था।
उनके तरफ से यार, हम तो शर्त लगा रहे हैं।
खुद जब उनके राष्ट्राध्यक्ष ही यही कह रहे हैं तो परेशानी क्यों है? बाकी तो मनीष मणिशंकर जी खुद भी पूछ सकते हैं, वैसे पूछ लेते हैं
ये ये
जी, लास्ट थर्टी सेकेंड, आप बोलिए,
बीच बीच में तो।
देखिए, ये ओवर, संबित जी जो कह रहे हैं वो ओवर सिंप्लीफिकेशन है। उन्होंने कहा बिना शर्त के बातचीत होनी चाहिए, उसके मतलब है कि भारत शर्त नहीं लगाए।
देखिए,
नहीं, ऐसा क्यों?
वो देखिए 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 हमने क्या किया,
उन्होंने कहा कि मैं बिना शर्त बात करने को तैयार हूं।
किस तरीके से आप देखते हैं?
आप विश्लेषण करिए।
हम
हमने पहले कहा टेरर, अब टेरर के साथ और ऐड कर दिया तो वो शर्त हट गई। और बैंकॉक में जो हमने मीटिंग करी वो हुर्रियत वाली जो शर्त थी उसको बाईपास कर दिया, तो लोच किसने दिखाई?
संबित।
नहीं, मैं मैं देखिए, मैंने बिल्कुल स्पष्ट रूप से कहा कि बिना शर्त मैं बात करने को तैयार हूं, और ये news तो मैंने नहीं बनाया, खुद आप लोगों ने उसको हेडलाइन के रूप में दिखाया पेपरों में, अखबार।
उसका इंटरप्रिटेशन क्या है भाई?
आप देखिए, अब देखिए, अब विवेक जी इसको इंटरप्रिट अलग तरीके से कर रहे हैं, मगर पूरे दुनिया ने इसको अलग तरीके से इंटरप्रिट किया।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है।
मैं वही इंटरप्रिटेशन आपके सामने रख रहा हूं। देखिए, आप लोग बड़े हैं, तवज्जो आपकी, आपका ज्यादा है, उसमें एक्सपीरियंस ज्यादा है, मैं आई वुड नॉट उसको कंटेस्ट नहीं करूंगा, मगर जो मीडिया ने दिखाया, जो तमाम अखबारों ने छापा, मैं उसको रख रहा हूं आपके सामने।
जी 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 मैं
खुद उन्होंने कहा कि मैं बिना शर्त के बात करने को तैयार हूं, और उसके बाद ही ये बातचीत प्रोसीड हुआ है।
हम देखते हैं, हम तो फिर आपसे सवाल करेंगे जब आप हुर्रियत से बातचीत करने की बात अगर पाकिस्तान करता है तो मैं यही बातचीत आपकी सुनाऊंगा कि आपने कहा था कि हम nawaz sharif के भरोसे पर बातचीत करने जा रहे हैं संबित पात्रा। बाकी तमाम मेहमानों का मैं शुक्रिया करूंगा। संबित पात्रा मेरे साथ डिबेट नंबर टू में भी रहने वाले हैं। हमारा आज का सवाल भी यही सीधा सा था कि Kya Pakistan Se Batcheet Shuru Karke मोदी सरकार ने सही कदम उठाया है? हमारे पास हजारों की संख्या में एसएमएस आए हैं। 69 परसेंट उनहत्तर फीसदी दर्शकों ने हाँ में जवाब दिया है कि ठीक कदम उठाया है। इकतीस फीसदी दर्शक ने ना में जवाब दिया है। यही सवाल हमने अपने ट्विटर पोल पर भी किया और वहां पर जो आपकी राय आई है वो भी लगभग ऐसी ही है। सड़सठ सड़सठ परसेंट लोग कहते हैं कि हाँ उचित कदम उठाया है, तैंतीस फीसदी लोग ऐसा नहीं मानते हैं।